mithun chakraborty की ये फ़ोटो कई दिनों से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और mithun chakraborty के फैंस इस फोटो को देखकर काफ़ी परेशान हैं। और इसके साथ ही अलग अलग प्लेटफॉर्म पर मिथुन को लेकर एक अलग तरह की न्यूज़ भी चलाई जा रही है कि क्या हुआ है mithun chakraborty को। लेकिन हम आपको बताते हैं कि आखिर mithun chakraborty की इस वायरल फोटो के पीछे का सच क्या है। तो चलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। Mithunda की ये फ़ोटो बेंगलुरु के एक हॉस्पिटल की है, जहां पर mithun chakraborty अपना इलाज करवाने के लिए एडमिट हुए थे और वहां से ये फ़ोटो अब वायरल हो गई है। और अब इस फोटो को लेकर mithun chakraborty के फैंस काफ़ी परेशान हैं और उनके जल्द ही ठीक होने के लिए दुआ कर रहे हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि आखिर mithun chakraborty को हुआ क्या है। तो हम आपको बताते हैं कि आखिर mithun chakraborty को क्या हुआ है। Mithunda ने पिछले महीने हुनरबाज शो में बताया था कि उनकी किडनी में स्टोन है, जिसका वो इलाज करवा रहे हैं। लेकिन पिछले हफ्ते Mithunda की अचानक तबीयत खराब हो गई और उनके किडनी में ज़्यादा दर्द होने लगा। इसके बाद उनके बड़े बेटे मिमोह चक्रवर्ती और नमासी चक्रवर्ती ने उन्हें बेंगलुरु के हॉस्पिटल में एडमिट कराया और एक हफ्ते तक Mithunda यहां पर एडमिट रहे। मिमोह चक्रवर्ती ने अब मीडिया को बताया है कि Mithunda जल्द ही ठीक हो जाएंगे और वह पूरी तरह से स्वस्थ, फिट और फाइन हैं। पर Mithunda अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुए हैं। उनके किडनी में जो स्टोन है, इसलिए उन्हें बीच बीच में उनका दर्द बढ़ जाता है, जिससे उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ता है। लेकिन इस बार थोड़ा ज़्यादा दर्द होने लगा था, इसलिए Mithunda को हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था। उनके बेटे ने बताया है कि जल्द ही वो इस किडनी के स्टोन से मुक्त हो जाएंगे और जल्द ही वो और फिट और फाइन हो जाएंगे। और जल्द ही mithun chakraborty इस साल एक बड़ी फिल्म में नज़र आने वाले हैं। Mithunda के लिए सन 2022 बहुत ही खास रहा है। उनकी पिछली फिल्म the Kashmir files ने बड़े बड़े रिकॉर्डों को ध्वस्त कर दिया है। पिछले 10 साल के कैरियर में the Kashmir files देकर वो फिर एक बार अमिताभ बच्चन से आगे निकल चुके हैं और जल्द ही वो विवेक अग्निहोत्री के साथ दिल्ली फाइल्स में नजर आने वाले हैं। तो इस बार भी mithun chakraborty बहुत बड़ा धमाका लेकर आ रहे हैं। तो उम्मीद है mithun chakraborty जल्द ही स्वस्थ हो जाएंगे और वो फिर से हम लोगों के सामने एक बहुत ही बढ़िया फिल्म लेकर उपस्थित होंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.